शायद कभी असकू मैं तुम को कहे बिना चला तूम शायद हलो गाइज अगर आप भी कलर गेडिंग करना चाहते हैं तो आज की वीडियो में आपका स्वागत है जैसा कि गाइज कलर गेडिंग से आपकी वीडियो का कलर बहुत अच्छा दिखने लगता है वे वीडियो वायराट होने के चांस बढ़ जाते हैं तो गाइज, आज की वीडियो color grading पर होगी तो गाइज, वीडियो को start करते हैं तो सबसे पहले अपने vn app को open खर लेना है वो उसमें वे वीडियो ला लेने हैं जो आपको edit करनी है वीडियो लाने के बाद में अधर पार्ट को आपको डिलेट कर देना है अधर पार्ट डिलेट करने के बाद में आपको वीडियो की जो वोल्यूम इसको कम कर देना है जीरो कर देना है वोल्यूम जीरो करने के बाद में आपको इस्टोक वाल एकन पर जाना है और आपको यहां से moon png ला लेनी है moon png लाने के बाद में आपको आग गया आना और यहां पर एक आपको feel को option दिखेगा तो यहां से आपको feel करवा लेना है feel करवाने के बाद में आपको अपनी वीडियो पर double tape करना है और इसका duplicate कर लेना है मैं डुप्लीकैट करने के बाद में आग अगया नए और आपको फोरवड करवा लेना को फोरवर्ड वाली वीडियो को आपको मून पींजी की उपण लहां लेना है वह अधर वाली पार्ठ को डिपकर देना है अधर वाले पác mein को धिलेчно करने के बाद में आपको आपने जो फ्रफवर्ड क्युवी वीडियो पर क्लिक कर नऔर यहां से फीKYल काॉप से देख हो निच्छे यहां से फील कर लेना है फिर आगने आपको यहां पर यह करोमा न Sally ऐसक कर लेनी है See अब अच्छे से कर देना है इसकी करोमा की सब्सक्क्राइब है just PNG इसको फूल कर ले ना यहां से इंद्ग करने के आपने आपको आपका जो song उसके हिसाब से इसको कट कर लेना आस्keiten करने आ जो आपका जो song उसकी आपसे आपको यह moon पेर्य लेना कट कर मैं यह बीट का हिजसाब से जितने पार ना आपके पास उतने कर लेना फिर इसको इस पर क्लिक करना और इसको यहां से कट कर लेना इसको यहां से कट कर लेना यहां पर इसके फॉर पार्ट कर लिए मैंने मैंने यहां से इसके four part कर लिए इसका पहले वाले पार्ट पर क्लिक करता हूं फिर यहां पर filter पर जाता हूं filter वाले option पर जाने बाद एड़ेस्ट में जाता हूं और यहां पर आपको एक temperature का option देखेगा temperature पर जाना और इसको यहां पर माइनस के 50 कर लेने हैं और फिर आग गया आपको हूं में जाना और हूं में जाने के बाद में आपको इसको पिंक करना तो पिंक कर लो इतना पिंक कर लेना और इसकी थोड़ी सी saturation बढ़ा देना saturation बढ़ने यह बाद में आपको यह जो क्रेक्टर है इस वाली को ब्लेक कर लो आप इसको भी ब्लेक क्रेक्टर कर लो आप इसको ब्लेक क्रेक्टर में अच्छा दिखेगा यह पहले वाली हो गई फिर दूसरी वाली पर क्लिक करना आपको फिल्टर में जाना और आपको यह प्लस के 50 करने के बाद में आपको यहां पर यह पिंग यह लो गया यह लो ने के बाद में इसकी सेचुरेशन बढ़ा दो थोड़ा यहां पर यह लो हो गया फिर यहां पर इस पर किलिक करना है यहां पर एडिजेस्ट में जानना है फिर टेंप्रेश्चर में जानना आपको और इसको थोड़ा सा इसको 25 कर लो इसको थोड़ा बढ़ा दो यहां पर ग्रीन कर लो इसकी सेचुरेशन को बड़ा दोर रेंसी वोड़ा दोई फिर आपको फोर वाले पे आने फोर वाले पे आने वाद फिल्टर में जाने एड़ेस्ट वे जाना है फिर यहां पर आपको टेंप्रेच्र को माइनस पे रख लो माइनस के 75 तक और इसको आप जैसा करना चाहो तो इसको 78 पर रख लो प्लस के फिर आपको यहाँ पर जाना है सेचुरेशन में 50 प्लस के कर लो इसको थोड़ा 25 कर लो इतना इतना करने के बाद में देखो यह आपकी कलर ग्रेडिंग हो गई है इसके दो पार्ट कर लो अगर यह बढ़ा तो यहां पर एक और कर लो आपको यहां पर जाना हूँ रिश्का फिल्डर एर्जेस्ट कर लेना है फिर टेंपरेचर को माइनस माइनस प्लस करके देख लो इसे आपको फूमी जाना है को कौन सा छलक रहे है यह यह वाला ठीक है जह वाला थो गया यह वाला-यह वद्ला-यह वाला-ख्षी है तो इस तरह से आप अलग-अलग अब training कर सकते हैं और प्र आगे जाके ओर चेंजь हो जैगा कलर फिर यहां पर और चेंज करने बाद में आपको यहां पर टेक्स्ट भी लिए सकते हैं आपकी video की video की सौंग के हिसाब से text लिख लो text से भी ओजाएगा थुड़ा अच्छा लगने लगेगा आपकी जो भी टेक्स्ट उस तरह से लिख लो यहाँ पर आपको टेक्स्ट लिखने के बाद में इसको थोड़ा एडिजेस्ट कर लो अपर ले जाकर और भी उपकी लगने लगेगी वीडियो आपके तो गैज आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट मॉक्स में बताना और अभी तक वीडियो को लाइक ने किया तो लाइक कर दो चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो वाबेल आइकन को ओल पर सेट कर दो और गैज यार अभी इतना वीडियो देख लिया तो लाइक तो कर दो यार प्लीज बहुत मेनद कर रहो आप लोगों के लिए यार ठीक अगले वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए टेक केर तो लाइक और शेट ठोक दिज्ट तो आगे लाइक और शेट ठोक दिज्ट लिए पाज़ाई